आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें हमें क्वेश्चन में बोला गया है कि dependency of acceleration due to gravity g on the distance r, और आर क्या है, distance from the centre of earth है। और हमें एज्यूम करना है कि अर्थ जो है एक स्फीयर है जिसकी रेडियस हमारे पास आर है और उसकी डेंसिटी यूनिफॉर्म है, तो जी है वो आर के साथ, स्मॉल आर के साथ कैसे वेरी करेगा। ठीक है, तो सपोज करो ये हमारे पास अर्थ दे रखा है कि ये एक स्फेरिकल शेप का है और ये इसकी रेडियस, अर्थ की रेडियस हमारे पास कैपिटल आर है। तो हमारे पास बोला गया कि जी की जो value, acceleration due to gravity की वैल्यू, ये सेंटर ऑफ अर्थ से जब हम आर बाहर की तरफ जाएंगे तो कैसे वेरी करेगा। ठीक है, तो हम एक पॉइंट लेते हैं inside the surface of earth, एक सरफेस ऑफ अर्थ पे लेते हैं और एक outside the surface of earth पे लेते हैं। ठीक है, तीन पॉइंट लेते हैं, this is P one, P two, P three. तो यहाँ पे एक चीज़ देखिए, for inside the surface of earth, ठीक है, inside the surface of earth, that means ऐसा कंडीशन जहाँ पे आर की वैल्यू क्या हो, लेस देन आर हो, मतलब अर्थ के सरफेस से नीचे देख रहे हैं। तो फॉर इनसाइड द अर्थ अगर लेंगे, inside the surface of earth, तो जी डैश वेरी करेगा g into R upon R के साथ। ठीक है, मतलब हम क्या कह सकते हैं, ये कैपिटल आर हमारे पास क्या है, रेडियस ऑफ अर्थ है, जी है acceleration due to gravity on the surface. ठीक है, यहाँ पे जो जी की वैल्यू है वो जी ले रहे हैं, और ये स्मॉल आर क्या है, स्मॉल आर है डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर। तो यहाँ से देखोगे कि हमारे पास जो जी डैश और जी की वैल्यू हो रही है for r less than r, वो कैसा रिलेशन है, लीनियर रिलेशन है। लीनियर रिलेशन के साथ साथ क्या है, at r equals to zero पे आपको जी डैश की वैल्यू क्या मिलेगी, जीरो मिलेगी, मतलब जीरो से स्टार्ट होगा और जैसे जैसे आर की वैल्यू इंक्रीज करेगी जी की वैल्यू भी इंक्रीज करेगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हमारे पास पहला वाला ऑप्शन तो रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि आर इक्वल्स टू जीरो पे ये जी की वैल्यू जीरो नहीं है, ये भी ऑप्शन रॉन्ग है। यहाँ पे ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन मैच कर रहा है, लेकिन यहाँ पे आप देख रहे हो कि रिलेशन हमारा कैसा है, लीनियर रिलेशन है। ठीक है, और लीनियर रिलेशन है, लेकिन ये वाली रिलेशन लीनियर नहीं है, तो ये भी ऑप्शन रॉन्ग हो गया, तो हमारा ऑप्शन नंबर फोर ही करेक्ट बचा है। लेकिन अगर आप इसको on the surface of earth तो जी की वैल्यू जी हो जाएगी। ठीक है, मतलब यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, जी के बराबर, और इसके बाद जो होगा वो डिक्रीज करते जाते। तो हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं for r greater than equals to r पे। ठीक है, तो r greater than equals to r पे चेक करें तो ये सपोज करो ये हाइट अगर हम यहाँ पे पॉइंट ले रहे हैं और इसके सेंटर से इसकी डिस्टेंस आर हो रही है, मतलब ये वाली डिस्टेंस हमारे पास अगर आर है ठीक है, ये वाली डिस्टेंस स्मॉल आर, और ये अगर एच है, ठीक है, तो एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एच की वैल्यू तो ये हो जाएगी वैल्यू एच की, ये हाइट अगर हम एच ले रहे हैं on the surface of earth से, तो ये जो वेरी करता है जी डैश ऑन द मतलब सरफेस के ऊपर, वो कैसे वेरी करता है, g into one minus h square upon R square, ये रिलेशन के साथ वेरी करता है। तो यहाँ पे अगर एच की वैल्यू अगर हम आर के टर्म में लिखेंगे तो वन माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे, R minus R upon R का होल स्क्वायर। और यहाँ पे आप देखोगे कि जैसे जैसे आप आर की वैल्यू को बढ़ाओगे, ठीक है, तो R by R minus one का होल स्क्वायर हो जाता है। तो यहाँ से अगर हम आर की वैल्यू को इंक्रीज करेंगे तो ये जी डैश की वैल्यू क्या करेगी, डिक्रीज होती जाएगी। और ये एक तरह से कैसा रिलेशन हो जाएगा, ये तो लीनियर रिलेशन नहीं, पैराबॉलिक रिलेशन है। तो पैराबॉलिक रिलेशन है, दैट मीन्स ये कैसे वेरी करेगा, यहाँ से कर्व हो जाएगा और डिक्रीजिंग कर्व हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होगी और ये सॉल्यूशन भी क्लियर हो गया। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।